हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज़ से जुड़ी कुछ अफवाहों की। जी हाँ दोस्तों, कहीं आप भी तो इन अफवाहों पर विश्वास नहीं करते, तो जानने के लिए देखिए इस वीडियो को। और दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि सबसे पहला मिथ है कि कार्बोहाइड्रेट और मीठा बिल्कुल बंद कर देना चाहिए अगर आपको डायबिटीज़ है तो। तो समझिएगा दोस्तों कि डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए आपको अपनी डाइट पर प्रतिबंध लगाना तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन पूरी तरह से इन चीज़ों को बंद करना ठीक नहीं है। आप बैलेंस डाइट पर ध्यान दें और अपने पोषक तत्वों पर ध्यान दें, उन्हें ज़रूर लें। दोस्तों, मीठा और कार्बोहाइड्रेट का सेवन बिल्कुल बंद कर देने से लो ब्लड शुगर की समस्या हो सकती है। तो आपको करना क्या चाहिए कि डॉक्टर की सलाह के आधार पर कभी-कभी हल्की मीठी चीज़ों का सेवन कीजिए, ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को खाइए। ऐसा तो संभव ही नहीं है कि आप कार्बोहाइड्रेट को बिल्कुल बंद कर सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट तो आपका आलू में भी है, रोटी में भी है, तो क्या-क्या बंद करेंगे। फिर दोस्तों दूसरी मिथ है, दूसरी अफवाह है कि अधिक फैट और चीनी खाने वालों को डायबिटीज़ होने की संभावना ज़्यादा होती है, उन्हें ही डायबिटीज़ होता है। तो दोस्तों इसमें आपको समझना चाहिए कि सिर्फ अधिक फैट और चीनी खाने से ही डायबिटीज़ नहीं होती, डायबिटीज़ के और भी कारण हैं, जैसे कि मोटापा या अधिक वजन होना, फिर अधिक तनाव लेने वालों को भी डायबिटीज़ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। डायबिटीज़ अनुवांशिक बीमारी भी है, यानी अगर फैमिली हिस्ट्री है तो उन्हें भी हो सकती है। जो लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं या जिनकी उम्र ज़्यादा है उन्हें भी डायबिटीज़ होने का खतरा बना रहता है, तो आपको समझना चाहिए। आगे बात करें दोस्तों अगले मिथ की कि टाइप वन डायबिटीज़ ज़्यादा खतरनाक होती है जबकि टाइप टू डायबिटीज़ कम खतरनाक होती है। तो दोस्तों एक्सपर्ट्स की माने तो डायबिटीज़ कोई भी हो, दोनों ही खतरनाक हैं और दोनों ही परिस्थितियों में आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है, आपको अपनी डाइट का ध्यान रखने की ज़रूरत है। और दोस्तों इस खतरनाक बीमारी से बचाव के लिए आपको कहीं ना कहीं बेहद प्रयास करने पड़ेंगे। ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है और आपको अगर इसमें सावधानी नहीं बरतोगे तो निश्चित रूप से आप कहीं ना कहीं किसी बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं, तो ध्यान दीजिए। फिर दोस्तों चौथी मिथ है कि डायबिटीज़ वाले ब्लड डोनेट नहीं कर सकते। जी हाँ दोस्तों, अगर डायबिटीज़ के मरीज का शुगर दवाओं के द्वारा कंट्रोल में है तो वो आसानी से ब्लड डोनेट कर सकते हैं। बस करना इतना है कि ब्लड डोनेट करने से पहले अपना ब्लड शुगर टेस्ट जरूर करा लें, तो ये भी देखिएगा। फिर दोस्तों अगली मिथ है कि डायबिटीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा फल खाने चाहिए। दोस्तों निश्चित रूप से फल पोषण से भरपूर होते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान देना चाहिए कि जब भी आप फल खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं। अगर आपको डायबिटीज़ है तो अधिक मात्रा में फल खाएंगे तो आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। और आप समझिए कि दिन में दो तीन बार फल खा सकते हैं, लेकिन जब भी फल खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं, एक एक दो दो फल एक बार में लें, एक साथ कई सारे फल ना खाएं।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आपको दी गई जानकारी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब।